अलो दोस्तो, learning short में आपका स्वागत है, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि आप PC मोटर को reverse और forward कैसे कर सकते हैं, कुछ बटन की दूप, और मैं आपको इसकी simulation प्रोटेस में दिखाऊँगा, तो आप अब शुरू करते हैं, सबसे पहले आप की लीग विजन को उपन कर लें, और प्रोजेक्ट पे जाएं और न्यू विजन प्रोजेक्ट पे करें, और इस फाईल को सेफ कर लें, मैं डोकॉमेट के न्चाने से सेफ कर रहा हूं मोटर के नाम से सेफ कर रहा हूं कक आपने सेफ कर लिए और रसी वह उचा ग्रेप जनरी केक्ट कर लिया अब फइल पर जाके न्यू फईल लही और इसे सेफ कर लिया आप जब इसे सेव करेंगे तो इसे .c की नाम से सेव करें अब आप टार्गेट पे जाएं source group पे क्लिक करें और उस फाइल को लिंक करते हैं तो आप प्रोग्रामी सक्षिन चीन करते हैं तो आप दे सकते हैं इस इंप्रोग्राम हैं यहां पे मैंने header well include की और उसकी port define करती और if statement यूज की है तो आप इसे सेव कर लेंगे और अगर आप f7 तबाएंगे तो आप नहीं सकते हैं 0 error 0 warning की हमारा जो बनाया हो प्रोग्राम है विड़कुल सही है तो अब हम इसकी एक्सवेल क्रेट करेंगे तो अब हम इसकी simulation देखेंगे Croteus में तो आप Croteus को उपन करने और स्कुमेटी की आपचेदे लिख करेंगे अब आप पिक्टवाइस पर लिख करेंगे और कॉम्पनेंट सेर्च कर लें अब आप कुछ बटन सेर्च कर लें अब आप कुछ बटन सेर्च कर लें अब आप करेंगे अब आप अब आप अब आप इनका कनेक्शन नाएंगे अब करेंगे आप अब आप अब मद करेंगे झाल झाल प्रोग्राम अप्रोड करेंगे आट यह गित करें और फाइल पे जाएं अब मैंने न्यूपोडर के इंदिर इसको सेव किया था मोटर डोड हैक्स को ओपन कर लें और उपके कर देंगे इसकी सिमुलिशन देखेंगे अगर आप भी इसे घर पर ट्राइ करना जाते हैं तो आपको इसके लिए दो अगर आप इसे डाउड करना साथ चाते हैं तो मैं अपनी वीडियो के इसक्रिप्चन में उनका लिंक डाहतंगा और आप इसे डाउंड लोड कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीस इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को करें थांक यू पर वाचिंग